नमस्कार, हिस्ट्री के क्लास में आप सभी का स्वागत है हम लोग हिस्ट्री में Modern India सुरुआत कर चुके थे और इसमें मैंने आपको बता दिया था कि औरंग जेब के बाद से मैंने Modern India को लिया है और महीं से मैंने सुरू किया है 1707 में जैसे उसके मृत्ति होती है और उसके जो उत्तर अधिकारियों का यूद्ध होता है The Declined of Mughal Empire ठीक है, वहाँ से मैंने Modern India आपका स्टार्ट किया है जिसमें मैंने पहला लेक्शर आपका ले चुका था जिसमें बता दिया था कि उसके उत्तर अधिकारी के यूद्ध में सबसे विजय कौन हुआ, बादूर्सा प्रथम जो है राजगद्धी पर बैठा उसके बासे आपके जहादार सा आए फरुक सियर आया और उसी करम में बढ़ते बढ़ते आपके कौन आया मुहमासा रंगिला है मुहमासा रंगिला तक हमने बात कर लिया था ठीक है, अब मुहमासा रंगिला के बाद हमें आगे चलना है कि कौन-कौन से उनके उत्तर अधिकारी बने आमसा है, मुहमासा के पुत्रे थे आमसा और इनहीं के समय में आपका बोला जाए तो इरान के जो मुहमाद शाह के समय में इरान के जो राजा थे नादीर साह उन्होंने आकरमण किया था वहीं पर करनाल का युद्ध हुआ था ये कुछ आपका मैं समरी बता दे रहा हूँ जो प्रिवियस में मैंने आपको पढ़ाया था तो इस्टाट करने से पहले सेसेन अप सभी लोग जानलों य journalists दिये जा रहा है वाँ 10 प्लस course के अंतरगत दिये जा रहा है इन 10 प्लस course में आपको 10 courses के slabbers जो है cover कराय जाएंगे इसलिए classes बहुत detail में चल रही है अगर आप इन classes के notes practice set लेना चाहते हो तो आप पर इक्षाप्लस एप से PDF सब्सक्रिप्सन प्लान ले सकते हो इसके दो फेज, यह दूसरा फेज चलना है, पहला फेज हो चुका है अगर आप पहले या दूसरे फेज में से किसी एक फेज में लेना चाहते हो पहले फेज में आप देखोगे तो वहाँ पर पूरा के वीडियो और वहाँ के PDF लगे हुए है अगर सेकेंड फेज लेना चाहते हो, तो सेकेंड फेज में आपका यह 15 जुलाई से जो भी क्लासेस यहां चलने ही, उनके आप PDF प्राप्त कर सकते हो अगले 3 महिने तक के लिए तो यह PDF सब्सक्रिशन प्लान है, बाकी हमारे वीडियो जो है, वो free of cost है आपको कोई payment नहीं करना है वीडियो के लिए तो आगे बढ़ते हैं हम अपने सेसन में, देखते हैं कि आज मुहमास सा को खतम करेंगे उसके बाद से, आमास सा के बारे में बात करेंगे, ठीक, और उसके बाद से आज जो decline of Mughal Empire है वो समाप्त कर देंगे और एगले सेसन में हम महाराठा की तरफ बढ़ जाएंगे तो मैंने बात किया था आपको कि यहीं पे क्या हुआ था कि आपका नादिर साह का आकर्मन हुआ था और अहमस साह अबदाली का भी आकर्मन मुहमस साह के समय में ही हो गया था आहमस साह अबदाली ने पहला आकर्मन जो किया वो तो अप उसका असफल रहा लेकिन जब इसका बेटा आया क्योंकि आहमस साह ने आहमस साह अबदाली को रोका था तो जब आहमस साह राजगदी पर बैठता है दिल्ली की सत्ता समालता है तो उसे क्या क्या फेस करना होता है मैं पहले भी पता चुका हूँ कि जब डेकलाइन अफ मुगल एंपायर सुरू किया था कि धीरे धीरे इसके उत्तरे दिकारी उस काबिल नहीं थे कि इस मुगल सामराजी को स्थापित कर सके सही से सुचार रूप से चला सके और एक कारण ये था कि अलग-अलग लोगों की गुडबंदियों के कारण ये अपने पतन की और अगर्शर हो रहा था उसी समय में धीरे क्या हुआ कि लोग जब गुडबंदी बना लिएं ऐस आराम में राजा जादे लिप्त होने लगें तो ऐस आराम कहां से आएगा आएस आराम आने के लिए पैसा चाहिए और पैसा जो भी राजजस्व में अभी तक इकठा था उन सभी को ये जितने भी राजा थे अपने ऐसो आराम में जितने भी ये कुलीन वर्ग थें वो समाप्त करते चले गएं और धीरे धीरे राजजधानी का राजजस्व जो है खाली होता चला गया और आमसा के समय में ऐसा समय आ गया कि वहां पर सेना के बरतन देने के लिए कहा जाता था कि राजगहरानों के बरतन भी बेचने पड़े गए ठीक है तो चलिए बात करते हैं हम आज आमसा के बारे में आमसा 1748 से ठीक है चववन तक राजगद्धी पर बैठे और इन्हें बैठाने वाला और कोई नहीं उनके पिता स्री थे क्योंकि वन सनुगत परुष्ट हो गया था तो मुहमद सा के मरने के बाद तुरंत आमसा राजगद्धी पर बैठ गए और अपने वजीर किसको न्युक्त किया सफदर जंग को न्युक्त किया यह 48 से लेकर चोगन तक रहते हैं अब भाईया जैसे इनके बाप थे कहा जाता है कि जो मुहमद सा थे वो काफी जो ऐस आराम में रहते थे ऐस आराम के जिन्दिगी जीते थे ठीक है इस्तरियों का साथ पसंद था वैसे हमेशा देखते रहते थे राजदरबार में तो जै यही क्या किया राजदरबार में इसे और किसी से मतलब नहीं होता था यही सराव और सवाब का सोखीन थे दोनों यह बाप बेटे के सवाब और सवाब का सोखीन था इनहें जिसके कारण इन्होंने अपने पूरे पूरे राज्जी को पतन की ओर धकेल दिया और यही कारण हुआ कि इसने अपने वजीर को जो है सबदर्जम को वजीर बनाया और इसी के सासनकाल में एक हिजडो का जो बोला जाता है कि सरदार था जिसका नाम क्या था आपवेद खा था घिजडो का जो सरदार था उसका नाम था जावेद खा जिसे नवाब बहादुर की उपाधी दे दी और इसका रुजान जो आपका अहमसा का रुजान जावेद खा की तरफ बहुत जादे होने लगा था जिसके वज़ा से क्या हुआ सबतर जंग ये सब देख कर क्योंकि वो वजीर था और जावेद खां भी चाहता था कि अगर हमसा हमारे पक्ष में हो जाएं तो हम ये वजीर का पत सबतर जंग से छीन कर ठीक है वजीर हम खुद बन जाएंगे इसी के चलते क्या हुआ कि जो राजमाता थी और जावेद खां के बीच में कुछ जो है अन्बन हो गए क्योंकि जावेद खां और राजमाता ये दोनों लोग मिलकर एक तरह से कहा जाता था कि अहमसा के समय में प्रसासन चला रहे थे लेकिन ये इसका जो बोला जाए महत्तो कांची होने के कारण जावेद खां के कि ये सोचता था कि हम राजा बन जाएं और पहले तो ये सोचता था कि वजीर को पद से हटा दे और वजीर को पद से हटाने के बाद सीधे राजा को हटा दे लेकिन जो राजमाता थी वो जान गई थी इसके इरादे कि ये क्या करना चाता है इसी वज़ा से सब्दर जंग क्या करता है जावेद खां की हत्या कर देता है क्योंकि उसे राजमाता का सपोर्ट मिल जाता है अब जब जावेद खां में जो है मर जाता है उसी बीच वजीर का जो पावर ये बढ़ जाता है और कहीं ना कहीं जावेद खां को आहमसा काफी प्यारा था जिसके कारण आहमसा सब्दर जंग पर गुस्सा हो जाता है और इसे वजीर के पत से निकाजित कर देता है ठीक है औ इमादुल मुल्क ठीक है इसे ये जो है नयाब का क्या बनता है वजीर बनता है ठीक ये वजीर बनता है और एक तरह से बोला जैसे ही ये वजीर बनता है वैसे पूरी तरह से मुगल सत्ता को अपने कंट्रोल में कर लेता है मगर जैसे अमसा को पता चलता है कि सब कुछ ये इमादुल मुल्क कल रहा है जिसका नाम गाजी उद्दीन भी था ये याद रखना इसका नाम क्या था गाजी उद्दीन था इसने क्या किया था सब्दर जंग को जो ये सब्दर जंग था वजीर के पद से हटा दिया ये बार बार विद्रो कर रहा था तो इसको सरदार मलहर राओ के help से ये होलकर राजवन्स के प्रथम राज कुमार थे इनके help से सब्दर जंग को हटा देता है और खुद वजीर बन के बाद ईक बोला जाया सुल्तान को कटकुटली तरह नचाता जब सुल्तान को इन सब बातों चाइब रूशन किता है तो उल्तान क्या करता है इतर मानो patriarch को मारने का सडियन तरस्ता है और इधर मानो अलमुर्क भी जान जाता मराठो बनाता है है जहांदार सा के पुत्र अजीद दीन जहादार सा के पुत्र अजी जुद्दीन को गद्धी पर बैठाता है जिसको नाम देता है आलमगेर सेकेंड आलमगेर सेकेंड के नाम से इन्हें गद्धी पर बैठाता है वो किसके पुत्र होते हैं जहादार सा के पुत्र होते हैं आदार सा वही आपके जो आपके बहादर सा प्रतम के बाद उनका सबसे बड़ा वाला बेटा जो बना था उन्हीं का ये बेटा होता है आलमगीर सेकेंड के नाम से हम इन्हें जानते हैं तो अब तुरब पूरी तरह से ये बोला जाए तो सासन किसके हाथ में आ गया इमाद पुल मुल्क के हाथ में आ गया इस वजीर के हाथ में आ गया सिब कहने को ये आलमगीर राजा बने ठीक जैसे ही आलमगीर राजा बनता है ये याद रखना एक फैक्ट इंके में है ठीक आप इसमें आमासा के सासंकाल में एक फेक्ट है कि सेना को वेतन देने के लिए राजमाहल की वरतन बेचने पड़े याद रखना है पूछ लेता है आपसे question कि किसके सासनकाल में वेतन देने के लिए राजगहराने के बरतन तक बेचने पड़े थे तो वो जान लेना आमास साह के समय की बात का रहा है मुहमास साह के बाद जो आमास साह आते हैं अब बलते हैं आपके आलंगिर सेकेंड जो बनते हैं राजा बनते हैं 54 से लेके 1754 से लेके 58 तक 4 साल का इंका टाइम पिरियड रहता है इनका वजीर मैंने बता ही दिया इमादूल मुल्क रहता है क्योंकि यह वजीर बनने के लिए तो लड़ाई लड़ता है और राजा को अपनी कटपुतली बना लेता है इसी के समय में आमसा अबदाली दिल्ली तक आ चुका था क्योंकि आपके आमसा के समय में वो दिल्ली पर के आसपास के इलाकों मर आमसा अबदाली ने 5 बार आक्रमण कर चुका था कहा जाता है कि वो साथ बार आक्रमण किया था जिसमें से पहला आक्रमण उसका विफल था बाकी पांच बार आपके हमसा के समय में हमसा अबदाली ने आक्रमण किया और कई प्रदेशों में अपना वर्चस्व कायम कर लिया लूटा वहां से धंद उलत ले गया और इसके सास संकाल में कहा जाता है कि बंगाल जो सोतंत्र राज अपने आपको घोसित कर लिया था उसके जो नवाप थे सिरज दौला और अंग्रेजों के बीच ठीक है लड़ाई लड़ी गई वो कौन सी लड़ाई थी भाईया प्लासी का यूद्ध था ठीक जब ये आपके दिल्ली में बैटे थे उसी समय बंगाल में Ist India Company क्योंकि Ist India Company भी देख रही थी इंडिया का हालत इंडिया अपने आप मतलब अपने ही लोगों में जूज रहा था कोई भी राष्टिता नाम की चीज नहीं थी किसी के अंदर निशनल निजम नाम का कोई चीज नहीं था जिसके तरह कि व कंपनी के तोर पे थी तो वो सब देख रही थी धीरे धीरे उसका भी महत्तो कांच्छा जो है बढ़ने लगा वो देखा कि ये लोग तो अपने में ही जूच के मर रहे हैं कि क्यों ने इसका भाइदा उठाया जाए और यहां पे राज करने के जो है नीती अपनाई जाए और अपने अधिकार छेत्र में बढ़ोत्री कर रहे हैं तो सिरत जो दौला को ये लगता है कि ये सही नहीं है और जितने भी आंतरिक कर्थ हैं बंगाल के वैपार के वो सभी आंतरिक करों को हटा देता है और जिसके कारण आपके अंग्रेज और भारती वैपारी समान तलपे जाते हैं कहाजाए सेम हो जाते हैं equivalent हो जाते हैं इन सब को देखकर British East India Company गुछा जाती है और अपनी सेना लेकर सिरत जो दौला पर हमला बोल देती हैं कहाजाए कि जब घर का भेदि लंकाड़ाए कहाजाता है कि सिरत जो दौला के साथका जो सेना पती था वो अंग्रेजो में जाकर मिल जाता है जिसके कारण यह प्लासी का युद्ध जो है अंग्रेज जी जाते हैं फिक तो इसी के सासनकाल में जब यह आप मुगल वन्स का यह राजा था आलम गिर दिती उसी समय बंगाल में क्या हुआ था आपका प्लासी का युद्ध हुआ था यह याद रखना बाकि इसके डीटेल में हम जब बंगाल प्रांत पढ़ेंगे तो वहां मैं आपको यहां इसका पूरा डीटेल बताऊंगा ठीक नेक्स चल जाते हैं इमादूल मुल्क 1769 में आलमगीर दिती की हत्या करा देता है इसकी भी इससे नहीं बैठती है कहीं ना कहीं आलमगीर भी जो क्या करता है देख जाता है कि इमादूल मुल्क अपना जो है वर्चस्व चलान रहा है हमारे उपर तो यह अहमसा अबदा अब्दाली से के बेटे से साधी करा देता है कौन आपका आलमगीर सिकेंड इन सब को देखका इमादुल मुल्क का सोचता है कि हो सकता है यह आमसा अब्दाली से मृत्ता बढ़ा कर हमारे उपर अटेक न करा दे और इन सब से पहले ही क्या कर देता है वो उसकी हत्या करा देत इमाद उल्मुल्क और जैसे इसकी हत्या होती है इसका बेटा जान जाता है कि भाईया ये तो इमाद उल्मुल्क गदार निकला ये राजा को ही मरवा दिया ये तुरंत यहां से भाग खड़ा हो जाता है इसका पुत्र रहता है वो कहां भाग जाता है पटना भाग जाता है पट्रा भागने के बाद ये क्या करता है दिल्ली में दूसरे को राजा घोसित कर देता वो कौन होता है वो मुही उल्मिलत होता है ठीक है कुछ समय के लिए बोला जाए मुही उल्मिलत को इमादुल मुल्क दिल्ली का राजा बना देता है ये मुही उल्मिलत कौन होता है ये और कामबक्स का बेटा जो मोही उस सुन्नत होता उसका बेटा होता है मोही उल्मिलत होता है इसको क्या बोलता है राजा बना देता है और जब यह देखता है ठीक है 69 में आलंगीर दिती किर्मित्यू के बाद यह आपके कौन बन जाते हैं मोही उल्मिलत वहां के राजा बन ज तколь के लिए गटे और सार जहां किस नाम से बनते हैं सार जहां त्रती क्या थाड के नामसे राजगदी पर बैठते हैं यह याद रखना क्वेचन पोस्ता है कि साजाहन थाड के उपादी से कौन दिली की राजगदी पर बैठा था तो वे कौन था आपका expenditure मिलत था ठीक उसके बाद से जो आलमगीर दिती का पुत्र होता है क्या नाम होता है उसका सा आलम दिती वो तो पटना में होता है लेकिन अब पटना से गद्धी पाने के लिए वो मराठो का हेल्प लेता है आप हमें हेल्प करो हमारी पिताजी की गद्धी इमादल मुल्क ने हतिया लिया है तो मराठो के सरदार होते हैं सरासी उराव भाओ वो अपनी सेना लेकर हमास आपके सा आलम दिती के साथ निकल जाते हैं और सार जहांत तृती ठीक है जो सार जहांत तृती जिसे इमादुल मुल्क ने राजा बनाया था उनसे युद्ध होता है और ये सार जहांत तृती हार जाते है और हारने के बाद जो इमादुल मुल्क की ताना साही होती है एक तरह से बोला जाए इसे कैद कर लिया जाता है और खत्म करा दिया जाता है अब जैसे ही इंकी इमादुल मुल्क की ताना साही खत्म होती है तो आपके कौन सा आलम दिती आलम गिल्द के पुत्र राजा बनते हैं कहा जाता है ये कि अपने आपको राजा घोसित करने के बा जब इन्हें मार दिया गया जब इमादुल मुल्क आपके पूर रूप से खतम हो गया अब आ जाते हैं इनके बाड़े में पढ़ लेते हैं सा आलम दिती के समय में ये 59 से 1806 तक रहें राजा ठीक इनों ने भी 69 में ही अपने आपको राजा घोसित कर लिया था और आपके जो जहां थाड़ थे उन्होंने भी 69 में दिसंबर में अपने आपको क्या कर लिया था राजा घोसित कर लिया था और 60 तक ये दिल्ली पर रहे थे ठीक तो वही बोला जा रहा है कि गोसित अपने आपको राजा घोसित कर लिया था लेकिन अब कहा था ये पटना में था बाद म लिए अलम डिति के बारे में देख लें तो यह किसका पुत्र था आपका आलमगीर सिकन्ड का पुत्र सा पुत्र ये इसने जो है सा आलम की उपादी लिया था अली गौर ने किसकी सा आलम दिती की उपादी ली थी और सासन पर बैठा था पानी पत का तीसरा यूद आपका जो बोला जाए आमास सा अबदाली का और माराठों के बीच में इसी के सासनकाल में हुआ था ठीक इस यूद में मार जो है हार गये थे हुआ क्या था कि जब ये रगुनात राओ इसी के सासनकाल में पंजाब प्रांत में अमसा अब्दाली ने अपने सरदार को नियुक्त करके गया था और मराठों की सकती उसी समय जो है ये भी अपना सकती विस्तार कर रहे थे जिसके तरह दच्छिंट तक त अमसा अब्दाली का सरदार था उसे हरा दिये थे और जब ये खबर अमसा अब्दाली को पता चला तो अमसा अब्दाली तुरंट आपका कहां से अफगानिस्तान से उठा और अपना घोड़ा लेकर चल दिया और जैसे ही वहाँ से लूटके चला वो हर्याड़ा में आए और यहां से जो माराठा को पता चल गया कि भाईया अब तो अब्दाली आ रहा है अगर पंजाब को बचाना है तो माराठा से निक लेकर हम लोग चल पड़े तो यहां से आपके कौन जो है पूरे माराठे अपनी सेनाग लेकर सदा सिवरा भाव लेकर अपना सेनिक लेकर चल देते हैं और पानी पत की मायदान में दोनों सेनिक आमने सामने भिरते हैं कहा जाता है जब युद्ध हुआ तो माराठो कलग रहा था कि विजय प्राप्त हो जाएगा लेकिन जो बुंदेल खंड के जो सैनिक थे जो माराठो की सहयता कर रहे थी इस लड़ाई में उनको ब्लॉक कर दिया गया एक तरह से तो उनसे जो सहयता प्राप्त होता था जो अभी सेना के लिए रासन पानी आता था वो बंद हो गया सेना दीरे-दीरे माराठो की कमजोड हो गई अब हमस्सा अबदाली को इन्होंने काफी पीछे तक ढगेल दिया था अफगनिस्तान की तरफ जाने के लिए एकदम मजबूर कर दिया था लेकिन भाईया रिवर्स हो इसे क्या किया और अफगनिस्तान से सेना मना के अबदाली ने फिर से रिवर्स अटेक कर दिया जैसे रिवर्स अटेक किया तो मराठो ने अपने सेना को सम्हाल नहीं पाया और अफरा तफरी में काफी मात्रा में अबदाली ने नरसंहार किया और यहां पर इस पानिपत का थाड यूद जो बोला जाए 14 जनौरी 1761 को लड़ा गया था इसे अफगानियों ने मतलब जीत लिया अमसा अब्दाली ने इसे जीत लिया ठीक तो यह आपका हो गया कौनसा माराठो का और अमसा अब्दाली का यूद हो गया इस अमसा अब्दाली को एक नाम से और पुकारते हैं दुर्रे दुर्रानी के नाम से पुकारते हैं कुश्चन भी पूछता है दुर्रे दुर्रानी किसे काते हैं तो दुर्रे दुर्रानी आपका अमसा अब्दाली को काते हैं दुर्रानी समराज की अस्तापना किया था यह दुर्रानी समराज आपका अफगानिस्तान में है और इसे इसका फैलाओ इसने पूरा का पूरा इराग तक किया था इरान तक आपका इस समराज का जो है फैलाओ किया था इसने अमसा अब्दाली ने ठीक क्योंकि नाधिर सा कहा का था इरान का था ठीक उथी वहां का राजा था और वह सी के बाद से ही अमसा अबदाली ile जो है उसकी कमाल समावता है तो वह भी और आपका यहां अफगनिस्तान जो पहले मुग्लो के कभजे में था कंधार और कादूल वह अफगानियों के कभजे में हो जाता है यह मैंने सब आपके मेड़ेवल हिस्टी में बताया था कि लास्ट मेट कैसे आपका काबूल या कंधार जो है मुगलों के हाथ से निकल जाता है नेक्स्ट देख लेते हैं सा आलम दिती ने 1764 में बंगाल के सासक मीर कासिम और अवद के नवाद सुजाउद दौला ना कि सुराजुद दौला के साथ मिलकर क्या हुआ कौन सी लड़ाई लड़ें बकसर का यूध लड़ें उस बकसर के यूध में अंग्रेजों का जो सेनापती था वों कौन था का यूध था उसमें कौन था तो रोबर्ट क्लाइब था याद रखना अंग्रेजी सेनापती कर रहा था वो क्लाइब कर रहा था और यहां पर जो कर रहा था हैक्टर मुन्रो कर रहा था बाकी डीटेल हम जब पढ़ेंगे वो कब जब इसका आपको बेंगाल में और यहीं से हंडेट परसेंट यह हो जाता है कि भाया अब अंग्रेजी हुकूमत को कोई रोक नहीं सकता और इसी युद्ध के बाद क्या हुआ अंग्रेजों ने और सालम मुगलम जो राजा थे सालम दितियून के साथ क्या हुआ संधी की गई वो कौन सी संधी थी इलाव जिसके अंतरगत क्या हुआ वा सालम को कड़या और इलावाबद का छेतर मिला और मुगलम बासा ने क्या किया अंग्रेजों को क्या किया कहाँ कहां कहाँ का दे दिया छेतर वो देख लो elder लकिerem कि यहीं से आप बंगाल का बिहार का और उडिसा ये तीनों प्रांत के जो भी राज़स होगा उन सब को आपको वसूलना है ठीक तो यहां से इनको क्या हो गया पूरी फ्री छूट हो गए और बोला जाए यह 100% क्या हो गए कि पूरा तरह अब लगने लगा था कि अब अगला जो है समरा अपना स्थापित कोई करेगा भारत पे तो वो कौन करेगा अंग्रेज करेंगे ठीक है पहले तो प्लासी का युद्ध हुआ ये युद्ध के बाद जैसे वो जीते उनका confidence आई हो गया और 64 में बकसर के युद्ध के बाद तो वो 100% से ओर हो गया कि अब इहां इफ बट क् कंडिशन कोई नहीं है इंको भीड़ा दो ठीक है अब आपस में ही और अपने राज करो और इसी के साथ इन्हों ने क्या किया कंपणी ने 26 लाख रुपया सलाना देने का वादा किया था किसको आपके जो मुगल राजा थे सालंधिती तो साह आलंधिती को 26 लाख रुपय देने का वादा किया था यह कोश्चन यहां से पूछता है आपसे बोला था एक कोश्चन पूछा था आपसे आयोग ने कि निमलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है ठीक है तो उसमें कई option दिये थे कि इसकी बंगाल बिहार और उडिसा की दिवानी दे दी गई एक option यह था कि मुगल बासा को एक लाग प्रतिमा का वेतन दो है यह लोगों ने अंग्रेजों ने देने का सिवकार किया तो एक लाग कहां एक लाग से तो उपर हो गया आपका 26 लाग रुपया सलाना तो 12 लाग तो यही हो गया प्लस 15 लाग और दिये गए थे किसके लिए इनको कि और भी जो भी एक्ष्टा खर्चे होंगे आपके भाया बासा हो तो उसके लिए 15 लाग एक्ष्टा दिये गए थे तो यह टोटल 26 लाग हुआ था यह आयोग का कोशन था ठीक तो वह कथन गलत था कि एक लाग प्रतिमा वेतन वाला नेक्स्ट आपका 1788 में रुहेला सर्दा ठ अपने आपको इंडिपेंडेंट घोसित कर लिये थे ठीक किसके सासंकाल में मुहमद सारंगीला के सासंकाल में उसी समय आपका हैदराबाद भी सोतंत्र हुआ था अवद भी हुआ था ठीक तो उसी में यह रुहेले सर्दार भी अपने आपको सोतंत्र घोसित किया थे उसी क्या किया सा आलमदिती को अंधा करकर जेल में डाल दिया फिर बाद में आपके सरदार महादजी सिंदिया ठीक है महादजी सिंदिया आते हैं और सा आलमदिती को जेल से रिहा कराते हैं और दिल्ली की गद्धी पर बैठाते हैं और जो रुहेला सरदार था कौन गुलाम कादिर को इसको फांसी दिलवा देते हैं तो फिर से ये अंदातो करके ये जेर में डाल देता है रुहेला सरदार फिर बाद में ये आपके जो माराठा सरदार आते महादजी सिंधिया ये क्या करते हैं इनको गद्धी पर फिर बैठाते हैं और इसको रोहला सरदार को फांसी की सजा दे देते हैं लेकिन 1803 में क्या होता है अंग्रेज दिल्ली तक फिर से आ जाते हैं 64 में आपका 65 में वो संधी हुआ संधी होने के बाद कुछ समय तक ये अपना राज की हैं लेकिन 1803 में अंग्रेज दिल्ली पर अधिकार कर ले गए और सा आलम दिती को पेंसनर बना दिया क्या बना दिया पूर रूप से पेंसन देने लगे हैं कि भाईया आप सिफ अंग्रेजों के प्रतिनिधी के रूप में यहां पे रहोगे बाकि सब कुछ यहां का राजस वजस जो भी होगा वो और सेंड सकती भी किसके अंतरगत आजाएगी आपके अंग्रेजों के अंतरगत आजाएगी ठीक तो यहां सिर्फ यह पेंसनर बन गए तो आपसे पूस्ता है कि पहला मुगल साथक कौन था जो अंग्रेजों का पेंसनर था तो कौन था वो आपका सा आलम दितिय था ठीक ये याद रखना ये पूस्ता कोश्चन कि पहला मुगल सासक जो अंग्रेजों का पेंशनर बना वो कौन था सा आलम दितिय था उसके बाद से 1803 में पूरा दिल्ली पर इंका अधिकार हो गया और अंग्रेजों ने ही 1806 में ठीक एंग्रेजों में जैसे चैए में इंकी मृतिय होती है इंके मृतियों के बाद घ्क बइठा है 1806 में एंग्रेजों ने और सबिक्ग मृतिया और ये मिद्धियोंग्रेप बैठता है 1806 में उसके बाद से इसके सासंकाल में बाकी कुछ होता credit कि आप सब कुछ जान लो कि किसकी साथ आ गया अंग्रेजों के हाथ में आ गया वह करना होगा बाकी राजगदी पर बैठे रहो ऐसाराम करते रहो ठीक वही हालत हो गई थी अब मुगलों की तो इसी के सासनकाल में राजाराम मुहनराय को कहां पर इंग्लेंड भेजा गया था कि भाया तुम जाकर वहां बताओ कि अंग्रेज हमारे साथ क्या कर रहे हैं ठीक है यह जाते हैं इंग्लेंड वहां की राजदरबार में बताते हैं सब कुछ इस्तिती लेकिन वहां इंका इगनोर कर दिया जाता है इने, ठीक है कोई सुनता नहीं है कि हम मुगल बाधसा को ऐसा कर दिया गया है, पेंशनर बना दिया गया है, सब कुछ बताते हैं, सब दैनी इस्तिती बताते हैं क्या कर रही है कमपनी, कैसे राज, वहां पर एक्दम सासन करने पर उतारू हो गई है कमपने वहां के राजा को सब बताते हैं लेकिन राजा राज दर्वार में वहां इग्नोर कर लिया आता है किसके राजा रामोहन राय के बातों को तो राजा की जो उपाधी रामोहन राय को दी गई थी वह किसके द्वारा दी गई थी अकबर दिती के द्वारा दी गई थी य 1237 में अकबर सा दिती इन्हें अकबर सा दिती भी बोलते हैं और अकबर दिती भी बोलते हैं अकबर दिती इसलिए अकबर फस्ट कौन था तो अकबर फस्ट वैया सार जहां का औरंग जेब का बेटा था ठीक है जो उनके खिलाब विद्रो कर दिया था मैंने पढ़ाया है अत्या हो जाती कब 1837 में किम्रुत्य हो जाती है उसके बाद से आपके अगले बासा बनते हैं बहादूर साधिती लाश्ट आपके मुगल रूलर बनते हैं ठीक है मुगल सासक के लाश्ट रूलर जो 37 से लेके अठारा सो संतावन के क्रांती तक ये रहते हैं उसके बाद संतावन के क्रांती होती है और अंठावन में ही क्या हो जाता है आपका कि पूर रूप से British का जो है यहां पर बोला जाए British crown का राज हो जाता है रानी के जो है राज इहां सुरू हो जाता है तो 37 में अकबरदिति की मर्तियों के बाद यह हों एक हुआ अंगरेजों ने यहां सासक बनाया ठिक इनका उपनाम और क्या था यह जफर नाम से सायरी करते थे तिक है जिसके कारण इन्हें जफर भी कहा गया मौहमद साजफर ठिक है अधूर बहादूर साह जफर भी नहीं का नाम है क्योंकि यह जफर नाम से क्या लिखते थे साहरिया लिखते थे 1857 में जो क्रांति हुई थी जो विद्रो वा था मंगल पांडे ने सुरू किया था उस विद्रो में जब मेरट से सैनिकों ने दिल्ली तक आ पहुंचे तो दिल्ली में एक नेता की जरूरत थी उस विद्रो को नित्त्व करने के लिए तो वहाँ पर नेता के तोर पर इन्हें नियुक्त कर दिया गया किसे बहादूर सा को नियुक्त कर दिया गया बहादूर साधिती को जो इस 1857 की करांती का एक तरह से बोला जाए नेता नित्त्व कर दिया गया खी आपही सोहनिक को क्या करोगे नित्य तो करो फिर बाद में अंग्रेजों ने νेंग spaces की आ इनका इनका पूरा के पूरा ए्या थारा स्थावन का विद्रो का दमन र działa से पूरा को करें-व कि यह दिल में ठीक और वहीं क्या क्या हो टिक संतावन में तो ये पूरा कर नो रूप से क्त próxim जाता है क्रांती होने के बाद बोला जाये तो था मोगल सासक इंडिया से सप्तम हुज्ञ पर बowan कराज से वेड़ से अिक मां या ब hedge कर वेड़ कन मिर 낫्ला ओबे उसके मरने के बाद कोई भी सुचारू रूप से समराज का जो संचालन नहीं कर पाया ठीक किसी ना किसी कारण वस एक दूसरे को मारते रहें गुट बंदी होनी गई जिसके कारण ये सफल नहीं हो पाए ठीक तो इस तरह से ये समराज इंका क्या हुआ बिखर गया मुगलों क अब उस पर इतिहासकारों का क्या-क्या रोल है क्या-क्या कहते हैं उन्हें देख लेते हैं देखो मुगल समराज के पतन के कारण ये आपसे पूच्ता है अगर कहीं तो आप लोग इसे बता सकते हो कि क्या-क्या मेन कारण थे पहला था अयोग उत्तर अधिकारी ठीक कोई बारे भी जो है ओवन एक इतिहासकार थे वो बोले कि बहादूर साथ के अलामा इतिहास में किसी के बारे में अच्छा नहीं कहा जा सकता जो सिड्नी ओवन थे मैंने पढ़ाया आपको पिछला लेक्चर देखिएगा ओवन ने कहा क्या कि यही एक सासक हैं उत्तर मुगलकार क जिनके बाले में कुछ अच्छा कहा जा सकता है इसका मतलब यह हुआ कि उनके बाद कोई भी योग के सासक आपका नहीं बना कौन मुगल सामराज में तो यह भी एक क्या है आपका डिमेरिट है पतन के कारण है दूसरा मैंने बताया था दर्बारी गुटबंदी दर्बारी कर गए थे जिसमें से इरानी ठीक है तुरानी और आपके कौन अर्भी लोग थे अब यह सभी लोग जब बावनी सामराज का समापन हो गया ऐसे छोटे-छोटे सभी सामराज समाप्त हो गए 86 तक वीजापूर ठीक है आमदनगर ठीक है आपका गोलकुंडा यह सब जब समा मुगल दरवार में दिल्ली तक आप पहुंचे थे और इंका एक अलग अलग गुट बन गया था इसी गुट में आपके हिंदोस्तान मुसलमानों का भी गुट था जैसा मैंने जिक्र किया था कि सयद बंदू तक किंग मेकर कहा जाता था वो लोग सामिल थे ऐसे अलग सामराज के पतन का कारण था नेक्स्ट तीसरा क्या है ओरंग देट का उत्तरदायोत के कहाता इतिहास्त कारों के द्वारा कि मुगल सामराज का पतन तो और ग्रम देट के सांसंकाल के समय से ही हो गया था क्योंकि उसकी कुछ धार्मिक नीतियों के कारण ना राजपुता ना उसके साथ संकाल में उसकी आग्या मानते थे क्योंकि उसकी धार्मिक नीतियां इतनी कटर थी जिससे राजपूत भी क्या किये विद्रो पैदा कर दिये सिख जो है सामराज जिथा उसने भी विद्रोः पैदा कर दिया और इसी विद्रोः के कारण तो भाजुर को ये मरवा देता है उसका फांसी का सरदर्ट से अलग करा देता है ऐसे मृत्यु देता है तो यही इतिहास कारकाते हैं कि कुछ इसकी धार्मिक नीतियों के कारण और अंजेब के कि उसका पतन मुगल सामराज का उसी समय से चालू हो गया था ये भी एक कारण है नेक्स्ट है सैनिक छमता बोल सकते हो कि एक तो कहा जाए यहां पे मुगलों की खुद की सैना नहीं थी बोला जाए यह मनसब जो बताये थे ना मनसबदारी जो सिस्टम चला था कि राजपूत हुए अब जैसे जैसिंग है मान सिंग है इन सब को साथ साथ हजार का मनसब दे रहे था कि इतने आपकर जात हैं तो इतने आपके सवार होंगे सवार मतलब सैनिक होंगे घौर सवार होंगे ठीक तो वह साथ submitted तो अगर वो तो समझे लो क्या हुआ है तुम्हारे समराजी का तो बिनासी हो रहा है जब तक तुम्हारे आधीन है तुम्हारे term condition और मनसबों के term condition बैठ रहे हैं सटीक बैठ रहे हैं तब तक तो आपको वो कुछ समझ रहे हैं जिस दिन उनका terms condition आपसे थोड़ा सा भी powerful हुआ और एक दो मनसब मिलकर आपके खिलाब विद्रोग कर देंगे तो आप क्या कर लोगे जान जाएंगे सामने वाला कम जोड है तो या तो अकबर की तरह सोच के रखो कि सबसे मेर मिला आपकी नीती अपनाओ अगर और इसी यही काल हुआ कि और अपके जो मनसब वाले थें वो क्या कि एक जुठो कर और अपके नीतियों के खिलाब क्या कर दिये विद्रोग कर दिये थे तो यह कितिहासकार यह भी बोलते हैं कि इनकी खुद की सेना ना होने के कारण क्या हुआ मुगलों का पतन शुरू हो गया था नेक्स्ट आपका पांचवा मनसब मैंने यह बता ही दिया मनसबदारी वास्था के बारे में जो अकबर ने शुरू किया था डाक्टर कौन काता है सतीष चंद्रा आपके जो है मेडवल एस्ट्रेंग की आती है आप लोग पढ़िएगा मेंस के लिए सतीष चंद्रा की तो उन्होंने अपनी पुस्तक किसमें पार्टिस एंड़ पॉलिटिस ऑफ मुगल कोट में लिखा है कि जो मनसबदारी विवस्था थी वह बहुत सक्सेस विवस्था नहीं थी जिसके कारण मुगलों का पतन हुगा था नेक्स्ट है समाजिक विवस्था डाक्टर जादूनत सरकार ने अपनी पुस्तक फॉल ओप दे मुगल एंपायर में लिखा है कि मुगलों के पतन के कारण था सैनिक और राजनेतिक दुरुबलता सेम वही बात बोले हैं भी ठीक है कि इनकी सैनिक नहीं थी सैनिक दुरुबलता थी और आपका बोला जाए एक राजनीतिक बाद में लास्ट में चलते चलते जो इनके ही धरवार में कई घुट बनने लगे थे तो उससे क्या हुआ राजनीति जो है अपने ही पूरे परिव कारण में ही सुरू हो गई थी तो वह भी एक बोला जाये कि मुगल का है क्या हुआ था पतन के कारण थे नेक्स्ट आ जाते हैं क्रिसी संकट डाक्टर इर्फान हभीब की जो पुष्टा है अग्रियरियन सिस्टम आफ मुगल इंडिया इसमें इन्होंने क्या है कि जो क्रि जब बहादूर सा प्रथम मरने के बाद आपके कौना जहादार सा एक साल के लिए यह आये थे ठीक और उसमें कौन पूरा सासन देख रहा था जुल्फिकार खा पूरा का पूरा जो है आपका बोला जाये राज्यों जो वसूला जाता था उसे ठेके पड़ दे दिया जिसे कहीं नहीं कर असुलने के लिए आपके औरंग्जेब का भी दोस्ठार आये जाता है कि ओभी किसानों पात्तियाचार किया था धार्मिक रूप से आर्थिक रूप से दोनों से तरीके से किया था जिसके कारण किसान जो हुआ क्या किये अपनी खेती जो है छोड़ दिये उस तो यह सब मैक्सिमम हर एक इतिहासकार के अपने अलग अलग जो पहलू है बताने के इसके डिकलाइन होने के उसी में आपके जो हैं भी पिन चंद्रा जो मॉडरन हिस्ट्री के आपके लेकाक हैं वो भी बोलते हैं कि सबसे बड़ा कारण तो यहीं माना जाता है कि जितने भी आएं सब के सब एक नसुड़े थें कि किसी में यह नहीं था कि राष्टी एकता को ध्यान में रखकर जो है लड़ा जाए अंग्रेजों के खिलाब तो वो भी अपना एक किसी तरह बोलें किसी के अंदर राष्टीता नाम की भावना ही नहीं थी इसलिए पूरा सामराज क्या हुआ पतन की ओर अगरसर हो गया तो यह सब चीजे रही जो है आपके मुगल एंपायर के डिकलाइन होने के बाद नेक्स्ट हमारा जो होगा वो हम पढ़ेंगे इसके बाद जैसे मुगल एंपायर गायब हुआ तो अब मुगल समराज की सकती तो उसी समय से कम होने लगी थी और अंग्रेब की समय से ही लेकिन जैसे ही इनकी रवय देखें उत्तरादिकारियों की, इंके और अंग्जेब की सभी अपने आपको सोतंतर घोसित करने लगे और मैंने बताया भी कि कैसे आपके निजाम सोतंतर हो गये, बंगाल सोतंत हो गया, उसी तरह माराठा भी तो अब यह धीरे धीरे एक बड क listening करेंगे करेंगे अपना जुह सामराज स्थापित करेंगे इन सब के बारे में मैं डिटल में नेक्स्ट क्लास में बात करूँ गा- तब तक के लिए सभी लोग इस वीडियो को लाइक करदो सेयर कर दो और चैनल पर जितने लोग ने हो सब्सक्राइब कर दो मिलते हैं अगले सेशन में धन्यवाद